Dear plus two good morning आज हम बात करेंगे causes of dominance of Congress party in a multiple party system हमने पिछले वीडियो में स्वतंत्र भारत के पिछले तीन चुनावों के बारे में बात की, जिसमें कांग्रेस की शानदार जीत हुई थी और कांग्रेस तीनों लोकसभा चुनाव में और राज्य विधानसभा चुनावों में अपना प्रभुत्व बनाने में सफल रही थी। इस सफलता के पीछे या लगातार मल्टी पार्टी सिस्टम होने के बावजूद, बहुदलीय प्रणाली होने के बावजूद कांग्रेस का प्रभुत्व कायम होना, इसके पीछे क्या कारण रहे होंगे, क्या रीज़न होंगे, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। बच्चों, अपने अस्तित्व में आने के बाद 28 दिसंबर 1885 से लेकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भारतीय राजनीति में और राष्ट्रीय आंदोलन में छाया रहा था। उन्नीस सौ बावन में प्रथम चुनाव हुए थे, तब से लेकर उन्नीस सौ सतासठ तक दो राज्यों को छोड़कर शेष सभी राज्यों में कांग्रेस का प्रभुत्व बना रहा। इस अवधि के दौरान कांग्रेस ने कभी लोकसभा में 73 परसेंट से कम स्थान प्राप्त नहीं किए तथा राज्य विधानसभा चुनावों में केरल और जम्मू कश्मीर को छोड़कर भी 60 परसेंट से अधिक स्थान ही प्राप्त किए थे। भारत में यद्यपि बहुदलीय व्यवस्था की स्थापना की गई थी, परंतु भारत में इतने अधिक दलों के होने के बावजूद एक प्रमुख दल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रधानता स्थापित हो गई थी। भारत में एक दल की प्रधानता फरवरी उन्नीस सौ बावन के लोकसभा निर्वाचन से ही शुरू हो जाती है और 1966 तक भारतीय राजनीति के मंच पर प्रकट होती रहती है। बच्चों, प्रारंभिक चरण में भारतीय लोकतंत्र में कांग्रेस की प्रधानता बनी रही थी। आज हम उन कारणों की चर्चा करेंगे जिनके कारण यह दल अपना प्रभुत्व स्थापित करने में सफल हुआ था। उससे पहले हम जान लेते हैं कि एक दलीय प्रभुत्व प्रणाली होती क्या है। एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था वह व्यवस्था होती है जहां बहुदलीय प्रणाली होने के बावजूद भी एक दल की प्रधानता होती है। बहुदलीय व्यवस्था में बहुत सारे दल होते हैं, किंतु उनका राजनीतिक महत्व अधिक नहीं होता क्योंकि लोगों का उन्हें अधिक समर्थन प्राप्त नहीं होता। ऐसी व्यवस्था में मतदाता केवल एक ही दल को अधिक महत्व देते हैं और भारत भी अपने प्रारंभिक समय में स्वतंत्रता के बाद एक दलीय प्रभुत्व का एक स्पष्ट उदाहरण रहा है, एक प्रत्यक्ष उदाहरण रहा है। आइए हम बात करते हैं कांग्रेस की प्रधानता के क्या कारण रहे होंगे, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। हिस्टोरिकल बेसिस, सबसे पहली बात आती है कांग्रेस के प्रभुत्व के पीछे उसका ऐतिहासिक आधार था। कांग्रेस भारत की सबसे पुरानी पार्टी है, जिसका गठन अठारह में ही हो गया था। और बच्चों, पूरा जो भारतीय समाज था वो केवल एक कांग्रेस के बैनर के तले संगठित हो गया था। कांग्रेस की एक आवाज़ थी और उसके नीचे भारत का पूरा समाज इकट्ठा हो गया था। स्वतंत्रता से पूर्व एक्चुअली कांग्रेस एक पार्टी नहीं थी, एक राजनीतिक दल ना होकर के एक बड़ा आंदोलन था। और आपको पता होगा कि जो एक मूवमेंट होता है, जो एक आंदोलन होता है, उसके साथ हर कोई जुड़ना चाहता है अगर उसका एक सही ऑब्जेक्टिव हो। प्रत्येक विरोध और संघर्ष कांग्रेस के नाम पर हुआ और स्वतंत्रता के बाद कांग्रेस स्वतंत्रता संग्राम की उत्तराधिकारी बन गई। स्वतंत्रता के पश्चात कांग्रेस को अपनी विचारधारा के लिए कोई खास प्रयास नहीं करने पड़े, क्योंकि कांग्रेस की जो विचारधारा थी, उसकी जो आइडियोलॉजी थी, वो लोगों को पहले से ही पता थी। क्योंकि ये पार्टी जो थी वो इतनी भाग्यशाली पार्टी थी कि इसने स्वतंत्रता संग्राम की बागडोर संभाली थी। तो पहली चीज़ क्या हुई कि इसका हिस्टोरिकल बेसिस थे, इसके ऐतिहासिक आधार था। तो ऐतिहासिक आधार जो था कांग्रेस का, वो इसके प्रभुत्व को, प्रभुत्व के औचित्य को सिद्ध करता है। दूसरी जो बात आती है बच्चों, वो है character of the Congress, Congress का चरित्र। कांग्रेस का जो चरित्र था वो इसके प्रभुत्व का दूसरा कारण था। वहाँ इस भारतीय समाज में इसकी गहरी पैठ थी, जिसका मुकाबला ना तो कोई स्वतंत्रता से पूर्व कर सकता था और ना ही स्वतंत्रता के एकदम बाद। वैचारिक रूप से स्वतंत्र होने तक कांग्रेस की जड़ें गहरी हो गई थी और स्वतंत्रता के बाद यह एक शक्तिशाली राजनीतिक दल के रूप में उभर गया था। और सबसे बड़ी बात तो ये थी कि इसकी लोकतंत्र के प्रति प्रतिबद्धता थी, इसकी कमिटमेंट थी डेमोक्रेसी के प्रति कि हमें डेमोक्रेसी को ही एस्टेब्लिश करना है इंडिया के अंदर। इस दल की विशेषताओं में एक स्थापित दल की सारी विशेषताएं थी, जो एक एस्टेब्लिश्ड पार्टी के अंदर गुण होने चाहिए, वर्चूज होने चाहिए, वो इस पार्टी के अंदर थे। इसके नेता अंतर्राष्ट्रीय स्तर और राष्ट्रीय स्तर पर बहुत सारी कॉन्फ्रेंसेज में भाग लेते थे और भाग लेकर के उन्होंने अपने बौद्धिक स्तर को प्रखर कर लिया था। अपना जो इंटेलेक्चुअल एक लेवल होता है उसको उन्होंने प्राप्त कर लिया था। और आंदोलन, स्वतंत्रता आंदोलन के समय जो था वो भारतीय जनता की आकांक्षाओं, अपेक्षाओं और उनकी इच्छाओं को ये पार्टी जो थी वो बहुत भली भांति से जानती थी, बहुत अच्छे से समझ चुके थे। ये भारतीय जनमत, विचार और विचारधारा का नेतृत्व करते थे। कांग्रेस का ये चरित्र था वो उसे भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को समझ पाने में सफल रहा था। इसके बाद जो अगला पॉइंट आता है बच्चों, वो था क्रिश्मेटिक लीडरशिप, करिश्माई नेतृत्व। इस दल के पास बहुत से ऐसे चेहरे थे जो करिश्माई चेहरे थे।
जिन नेताओं के ऊपर लोगों की आस्था थी, बस उनका चेहरा ही काफ़ी था। पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो करिश्माई व्यक्तित्व था, वो एक ऐसा अन्य तत्व था जो कांग्रेस के प्रभुत्व को कायम करने में सहायक रहा था। पंडित जवाहरलाल नेहरू को उस समय एकता व प्रगति का सूचक माना जाता था। कांग्रेस पार्टी में अन्य भी बहुत सारे नेता थे बच्चों, जिन्होंने कांग्रेस के प्रभुत्व को बनाने में, बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। संविधान सभा में कांग्रेस के बहुत से विद्वान थे और इसी वजह से जो संविधान सभा है उसकी आलोचना भी की जाती है, उसको क्रिटिक जो है वो क्रिटिसाइज भी करते हैं, कहते हैं कि it was a Congress body, ये एक कांग्रेस बॉडी थी। तो इसमें जितने भी नियम बनाए गए या जो भी बनाए गए, आलोचकों का मानना है वो कांग्रेस को सपोर्ट करने के लिए बनाए गए थे। परंतु उस समय के जो नेता थे वो बहुत ही कुशाग्र बुद्धि और बहुत इंटेलिजेंट और बहुत अच्छे नेता थे। इन नेताओं में आपके पास देखिए हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे प्रथम राष्ट्रपति थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो होम मिनिस्टर थे, जो भारत को एक सूत्र में बांधने में कामयाब हुए थे, और हमारे पास देखिए मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद थे, मौलाना अब्बास खान थे, अब्दुल गफ्फार खान थे, सी राजगोपालाचारी जी थे। बहुत सारे ऐसे नेता थे जो कांग्रेस के प्रभुत्व को कायम करने में सहायक रहे थे और लोगों को इनके ऊपर विश्वास था। इन चेहरों के बारे में सोचते हुए हमें आज भी लगता है कि हम कितने भाग्यशाली थे कि हमें ऐसे नेता प्राप्त हुए थे। वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भीमराव अंबेडकर, इस तरह के नेता रहे हैं कांग्रेस के अंदर जो स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भूमिका निभा रहे थे और जिन्होंने भारत को आज़ाद होने में सहायता की थी। अगली जो बात आती है बच्चों वो है comprehensive and authoritative organisation. Congress जो था वो एक कॉम्प्रिहेंसिव एंड अथॉरिटेटिव ऑर्गेनाइजेशन था, व्यापक, एक व्यापक और आधिकारिक संगठन था। कांग्रेस के पास व्यापक व आधिकारिक संगठन जो था वो कांग्रेस पार्टी को राष्ट्रीय नेतृत्व व समुदाय निर्माण करने में उसने हेल्प किया था, सहायता प्रदान की थी। जो दूसरी पार्टीज थी, छोटी पार्टीज थी, जैसे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया थी, सोशलिस्ट पार्टी थी, जो स्वतंत्रता से पहले ही बन चुकी थी, ऐसी बहुत सारी, जैसे शिरोमणि अकाली दल था, रीजनल पार्टी थी, ऐसी जो पार्टीज थी, इन पार्टीज के पास एक इस तरह का कॉम्प्रिहेंसिव ऑर्गेनाइजेशन नहीं था, ऐसा व्यापक संगठन नहीं था, क्योंकि इन पार्टीज़ को ऐसा अवसर भी प्राप्त नहीं हुआ था जैसा कांग्रेस को अवसर प्राप्त हुआ था भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की बागडोर को संभालने का। तो इस तरह के जो कॉम्प्रिहेंसिव एंड अथॉरिटेटिव ऑर्गेनाइजेशन की वजह से भी कांग्रेस को जो था वो प्रथम तीन जो स्वतंत्र भारत के चुनाव थे उनमें अपना प्रभुत्व कायम रखने में सहायता मिली थी। और एक दूसरी पार्ट बात आती है बच्चों, that Congress was like an umbrella organisation.
राजनीतिक विचारक हुए हैं पामर, जिन्होंने कहा है कि कांग्रेस को एक छाता संगठन कहा जा सकता है, क्योंकि कांग्रेस की सदस्यता कोई भी भारतीय किसी भी धर्म को मानने वाला हो, किसी भी जाति का हो, कोई भी व्यक्ति हो, उसको कांग्रेस की सदस्यता से इनकार नहीं था, वो कांग्रेस की सदस्यता प्राप्त कर सकता था। कांग्रेस का निर्माण अठारह में हुआ था और भारतीय स्वतंत्रता के राष्ट्रीय संग्राम का नेतृत्व भी इसी दल ने किया था। कांग्रेस जहाँ एक राजनीतिक दल था, वहाँ यह अपने आप में एक आंदोलन भी था और राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास एवं कांग्रेस के इतिहास में कोई खास अंतर नहीं है। कांग्रेस आरंभ से ही एक राष्ट्रीय संस्था थी। इसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी, एंग्लो इंडियन किसी भी तरह के लोग सम्मिलित थे। तो जब कांग्रेस का जो ये स्वरूप था, जो इसका एक धर्मनिरपेक्ष वाला जो एक स्वरूप था और जो ये सब लोगों को अपने में समाहित करने की जो इसकी नेचर थी, उसकी वजह से भी ये जो था वो अपना प्रभुत्व कायम करने में सफल रहा था। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है बच्चों, जो आप रीज़न मान सकते हैं, वो बहुत important reason that the legacy of the freedom movement, कि कांग्रेस को स्वतंत्रता संग्राम विरासत में मिली थी। कांग्रेस वो भाग्यशाली दल था जिसने भारत के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया था और जैसे कि कांग्रेस ने स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया तो उसको ये विरासत के रूप में प्राप्त हुआ और लोगों को तो ये लगता था कि जो कांग्रेस है वो कांग्रेस ही एक ऐसी पार्टी है जिसने शायद हमें स्वतंत्रता प्रदान की है। कांग्रेस की अगुवाई में बंग भंग आंदोलन हुआ, विभिन्न किसान आंदोलन हुए, असहयोग आंदोलन हुआ, सभी ने अवज्ञा आंदोलन हुआ, व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ, पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई, भारत छोड़ो आंदोलन, इतने सारे आंदोलन कांग्रेस के नेतृत्व में सफलतापूर्वक चलाए गए थे। तो लोगों को इनके ऊपर विश्वास होना तो लाजमी था। इस वजह से कांग्रेस जो है वो अपना प्रभुत्व कायम करने में सफल हुई थी। अगला जो पॉइंट आता है बच्चों वो है कि एक राष्ट्रव्यापी संगठन था, नेशन वाइड ऑर्गेनाइजेशन था। स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एकमात्र ऐसा राजनीतिक दल था जिसका जो संगठन था वो निम्न lower level, grass root level से लेकर के ऊपर तक, उच्च स्तर तक इसका संगठन था और संपूर्ण भारत में इसके सदस्य विद्यमान थे। कांग्रेस कार्यकारिणी की समिति अठारह सौ पचासी से नियमित बैठकें, इसके वार्षिक सम्मेलन, देश के विभिन्न विभिन्न कोने में जा जा के इसके जो सदस्य थे वो कॉन्फ्रेंसेस किया करते थे, जिसमें दल का आधार सुदृढ़ करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। इस दल की संघात्मक संरचना जो थी वो एक आंतरिक लोकतंत्रात्मक व्यवस्था पर आधारित थी। ये जो दल था इसके अंदर आंतरिक लोकतंत्र विद्यमान था, लोगों के अंदर डेमोक्रेसी थी, जो इसके मेंबर्स थे उनके अंदर डेमोक्रेसी विद्यमान थी। और ये क्या करती थी, इसकी वजह से लोगों को एक वैधानिकता, प्रदान करता था और राजनीतिक प्रतिस्पर्धा इसके सदस्यों को सिखाई जाती थी, उनको ट्रेनिंग दी जाती थी और जितने कर्मठ इसके जो कार्यकर्ता होते थे उनको सम्मान प्रदान किया जाता था। इससे कार्यकर्ताओं को क्या होता था, एनकरेजमेंट मिलती थी, उनको प्रोत्साहन मिलता था और वो तन मन से पार्टी के प्रति समर्पित रहते थे। और एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी बच्चों, वो क्या थी कि कॉपरेशन ऑफ लोकल एलिट्स, इनको स्थानीय विशिष्ट जनों का सहयोग प्राप्त था। कांग्रेस पार्टी को प्रमुखता में बने रहने का जो मेन कारण था वो एक ये भी था कि कांग्रेस ने स्थानीय स्तर पर वोट बैंक को नियंत्रित करने वाले जो बड़े-बड़े लोग थे उनको अपने नियंत्रण में ले रखा था। स्थानीय नेता जो अपने क्षेत्र, जाति, धर्म, समुदाय आदि में लोगों को का विशेष स्थान रखते थे वो, और लोग उनकी बात मानते थे, जिसके कारण कांग्रेस इनके माध्यम से मत प्राप्त करने में सफल रह, रही थी। आम चुनावों में कांग्रेस इस विशिष्ट वर्ग का सहयोग प्राप्त करने में सफल रही थी और इसी वजह से वो सत्ता में बनी रही थी। और एक जो और इम्पोर्टेंट चीज़ आती है बच्चों, वो क्या थी कि हमारे भारतवर्ष ने क्या विधि अपनाई थी, सर्वाधिक मत प्राप्त करने वाले व्यक्ति को या सर्वाधिक मत प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को विजयी घोषित करना। तो जो प्रथम आम चुनाव हुआ था उसी में सर्वाधिक मत प्राप्त करने वाले प्रतिनिधि को विजयी घोषित करने की विधि को अपना लिया गया था। और इसी विधि को अपनाने का मुख्य उद्देश्य क्या था कि भारतीय लोकतंत्र जो था वो अभी नया-नया था और यदि निर्वाचन की इस विधि के अतिरिक्त कोई अन्य विधि अपनाई जाती तो शायद इससे परिणाम, परिणाम और चुनाव प्रक्रिया में किसी तरह की कोई पेचीदगी उत्पन्न हो जाती। इसलिए निर्वाचन को, निर्वाचन की इस विधि को अपनाया गया जिस विधि ने कांग्रेस की इसमें सहायता की, जीतने में सहायता की, क्योंकि कांग्रेस को सबसे अधिक मत प्राप्त हो रहे थे और इसलिए the first past post system जो था उसने कांग्रेस को अपना प्रभुत्व कायम करने में मदद की। और ये कारण थे बच्चों भारत में कांग्रेस की प्रधानता के, कि कांग्रेस अपना प्रभुत्व कायम करने में किस प्रकार सफल रही।
तो बच्चों, भारत केवल एकमात्र देश नहीं है जिसने एक दल के प्रभुत्व का दौर देखा हो, किंतु भारत में एक दल की प्रधानता दुनिया के अन्य देशों से भिन्न है। चीन, क्यूबा और सीरिया जैसे देशों के संविधान देश में एक दल के शासन को स्वीकृति प्रदान करते हैं, जबकि मिस्र, म्यांमार, बेलारूस आदि देशों में वैधानिक व सैनिक कारणों से एक दल की प्रधानता आवश्यक मानी गई। इन सब देशों की तुलना में कांग्रेस का जो प्रभुत्व था, एक दल का प्रभुत्व, वो पूर्णतया पूर्ण रूप से लोकतांत्रिक परिस्थिति में हुआ। बहुत से दलों ने चुनाव में भाग लिया और चुनाव स्वतंत्र व निष्पक्ष तरीके से हुए और कांग्रेस एक के बाद एक चुनाव जीतती चली गई और अपना प्रभुत्व स्थापित करती चली गई।
उम्मीद करती हूँ आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.